हलो फ्रेंड्स वेलकम टु मैं चैनल सो यह में दखने वाले प्लांट सेल और एकल्पे की डिफ्रेंस हो तक हाऊए वे मिपधिसिकलर देखने वाले इसके पहले एक वीडियो में हमिने के बारे में डिसक about कि है तो बैसीकली यह तो डिफरंस हुआ है प्लांट और अनिमल सेल का वो किस बेसिस पिए हुआ है उतने पहले लेक्चर में डिसकस किया था कि सेल वह फॉक्ष्टरल एंट फंक्शनल यूनिट लाइफ का यह निकि जिसका अलग फंक्शन होगा उसका सैल भी अलग होगा त तो प्लांट और अनिमल सेल के बीच में तो अलग-लग है कि उनके फंक्शन सनल अलगे प्लांट लोको मोट नहीं करता वह एक फंक्शन हो गया इनिमल फ्यम्ड स्टूड खूद बनाता है अनिमल अपना फूड खूद नहीं बना सकते इसलिए उने एनर्जी कंज्यूं करके इधर उदर लोकोमोट करके अपना फूड ढूंडना पड़ता है तो इनरजी कंजिम होती है तो इस बेसिस पे भी उनके सेल का स्ट्रक्चर डिफरेंट हो सकता है कि उनका माइटोकॉंड्रिया भी में भी डिफरेंट हो सकता है तो इन कुछ चीजों के ऊपर यह जो है वो से ढेल दिफरेंशेट के गए तो अब देखेंगे हम इनके डाशक क्या है प्लांट को क्या ए डिफिनेट श्यप है व्यराज अनिमल सेपर डो नॉट हम डहिसे है plant cell को definitив किसके वजह से किसके वज़ेसे cell वाल के वाज़े यह उसमें डायरीक प्लाजमा मेंब्रेंग और हम कह सकते हैं कि cell membrane present है तो यह एक difference हो गया इसलिए plants को definite shape है और animals को definite shape नहीं means we can say it has irregular shape कह सकते हैं हम उसे बाद में plant has larger vocals plant में क्या है vocals की जो size है वो बहुत बड़ी है बाद में animal cell में smaller vocals है हम देखें फिर से diagram देखेंगे इसमें हम देख सकते हैं कि 90% जो cell है वो वाकिल से cover है plants में whereas animals में छोटा है हमने पहले वीडियो में जिसमें मैंने cell के बारें बताया वह सुमें मैंने बोला था 90% of cell जो है वो वाकिल से cover up होता है प्लांट का बाद में plant में chloroplast है जैसे कि हमने पहले function define किये थे कि वह food बना सकता है क्योंकि इसमें chloroplast present है chloroplast के अंदर different type के pigment होते हैं जो कि photosynthetic process में use होते हैं जिसे की खाना बनता है यह देखिए plant की हम फिर से diagram देखेंगे इसमें chloroplast है वेराज हम यहां पर कहीं पर chloroplast नहीं देख सकते आइनिमल के इसके अंदर बाद में क्या बोलता है due to chloroplast it possess photosynthesis correct है chloroplast होगा तो उसमें different pigments होगे तो वह photosynthesis possess करेगा वेराज अनिमल में animal do not possess photosynthesis क्यों क्योंकि उसमें chloroplast ही नहीं है तो photosynthetic pigment नहीं होगे तो वह पशेस नहीं करेगा तो यह तो हो गई difference उन दोनों के बीच में कब similarities किया है दोनों सेल के अंदर वह हम देखेंगे दोनों में mitochondria mitochondria जो है वह energy provide करता है in the form of ATP वह energy बनाता है और दोनों cells को provide करता है उसके उपर से में अलग से lecture बनाऊंगा अगला वाकिल्स को हमने डिसकस कर चुके हैं endoplasmic reticulum इसके बारे में भी नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा और हमने पहले वीडियो में भी उसको discuss किया है nucleus बहुत interesting cell organelles है क्योंकि यह जो है वह genetic हमारा डिसाइड करेंगा उसमें chromosome होते DNA होते यह रहने होते हैं जो कि हमारे genetics को decide करेंगा तो बहुत interesting वीडियो बनेगा वह गॉल्जी बाड़ी जोते हैं सबके में functions बताऊंगा cell membrane जिसको हमने discuss किया है पिछले वीडियो में जिसे plasma membrane भी हम कह सकते है देन lysozones है और ribosomes है तो यह थे कुछ difference और कुछ similarities इंदो cells के बारे में होप सौप को वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को like करें share करें subscribe करें for more videos thank you